हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, हरियाणा सरकार सीईटी का बड़ा एग्ज़ाम लेगी और सभी भर्तियां आने वाले समय में ग्रुप डी या सी की जो भर्तियां हैं वो सीईटी के माध्यम से होंगी। सारी वैकेंसियां उसी के अकॉर्डिंग भरी जाएंगी। जिसके सीईटी में अच्छा स्कोर होगा उसको नौकरी मिलेगी। अब बात मैं यहाँ पर ये कर रहा हूँ कि जिस भाई ने सीईटी के लिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं, जो भी आपने अपने डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं, अगर आपके किसी भी डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी है या फिर आप जो नया डॉक्यूमेंट्स लगाना चाहते हैं, जैसे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जिन्होंने आज डिग्री कंप्लीट की है और अभी सीईटी के लिए उन्होंने डिग्री नहीं लगा पाए हैं और वो लगाना चाहते हैं, या फिर कुछ भाई ऐसे हैं जिन्होंने जनरल से आवेदन किया है, वो ईडब्ल्यूएस में चेंज करना चाहते हैं या ईडब्ल्यूएस से जनरल में चेंज करना चाहते हैं, या फिर किसी के नाम में दिक्कत है उसमें चेंजिंग करना चाहता है, या फिर कुछ ऐसे जिनकी फैमिली आईडी में यानी कि दिक्कत है वो भी चेंज करना चाहते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, धीरे धीरे सारे ऑप्शन आएंगे। एक तो बड़ा ऑप्शन आपका ये आ गया है, अगर किसी भाई ने जनरल से आवेदन किया है सीईटी के लिए और वो ईडब्ल्यूएस में करना चाहता है तो वो चेंज कर सकता है, या फिर जिन्होंने ईडब्ल्यूएस से किया है वो जनरल में भी चेंज कर सकता है, तो कैटेगरी वो चेंज कर सकता है। तो एक तो ये ऑप्शन आ गया है, एक भाई ने जानकारी हमारे साथ शेयर की है। दूसरा कुछ ऐसे बोल रहे हैं कि सर हमारी डिग्री नहीं लग रही है, तो भाई आप अपनी डिग्री भी लगा सकते हैं। अगर नहीं लग रही है तो उसका भी ऑप्शन आएगा, या फिर किसी के नाम में दिक्कत है उसमें भी आपको सरकार मौका देगी। एग्जाम से पहले सभी के लिए सब तरीके के मौके मिलेंगे चेंजिंग करने के, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, मौका मिलेगा। और जो अदर स्टेट के हैं वो भी कर सकते हैं सीईटी के लिए आवेदन, क्योंकि सरकार ने इसके बारे में जानकारी दी है, अदर स्टेट के कर रहे हैं, अगर किसी ने नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं। और अगर कोई हरियाणा का है उसने अभी तक नहीं किया तो भाई ज़रूर कर दे, वरना नौकरी नहीं मिलेगी आने वाले समय में। अभी हो रहे हैं भाई, ठीक है ना, सीईटी के लिए रजिस्ट्रेशन आपके होते रहेंगे जब तक आपका एग्जाम होगा। सरकार एक डेट फिक्स कर देगी भाई, ठीक है, उससे पहले आप कर सकते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी डिग्री भी लगा सकते हैं, यानी कि जो भी आपकी गलती है उसको सुधारने का मौका मिलेगा आपको। तो ये बड़ी जानकारी थी, एक भाई ने हमारे साथ शेयर की है। तो ईडब्ल्यूएस या जनरल वाले खासकर इसको चेंज कर सकते हैं, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी अगर और भी कोई दिक्कत है तो आप यानी कि ट्राई भी कर सकते हैं सीईटी की साइट पर जाकर, वहाँ से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और हमारे साथ भी अगर कोई भाई शेयर करेगा जानकारी, वो हम आपके साथ शेयर कर देंगे आने वाले समय में। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।